नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने YouTube चैनल Biology Zone में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों चलिए देख लिया जाए आज का जो हमारे क्लास है, आज हम बिल्कुल EMBRYOLOGY का Practice Set लेकर के उपस्थित हैं। तो चलिए बिल्कुल फटाफट आप लोग जुड़ जाइए और एक बार मज़ा आ जाए भाई। देख लीजिए आप अपनी भी तैयारी की आपकी तैयारी कितनी हुई है। तो चलिए आज का पहला प्रश्न क्या कह रहा है दोस्त, उस प्रश्न को देख लिया जाए। कह रहा है स्व अनिषेच्य उभयलिंगिता पाई जाती है, मतलब हर्कोगैमी इज फाउंड इन, हर्कोगैमी किसमें पाई जाती है दोस्त? हर्कोगैमी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। कह रहा है रुई में पाई जाती है कि मैरीगोल्ड में, कि मदार में, कि बाजरा में? कॉटन, मैरीगोल्ड, कैलोट्रॉपिस की बाजरा किसमें पाई जाती है? हर्कोगैमी। ठीक है मेरे दोस्त, तो हर्कोगैमी देख लीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त? तो इसका राइट आंसर है सी, कैलोट्रॉपिस में। ठीक है, C is the right answer, Calotropis. अब बात करते हैं हर्कोगैमी की, तो क्या है मेरे दोस्त? देखिए इसको समझिए, जब पुष्प में पराग कोश से जो पराग कण होते हैं, पराग कोश से पराग कण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र तक नहीं पहुंच पाते हैं, तब ऐसी अवस्था में क्या होता है कि पुष्प में क्रॉस पॉलिनेशन होता है। ठीक है, केवल कैसा क्रॉस पॉलिनेशन, पर परागण होता है, और इस प्रक्रिया को हर्कोगैमी कहते हैं। इसमें जैसे हम आपको बता दें ग्लोरियोसा है, कैलोट्रॉपिस है, तो ये इसके एग्जाम्पल हैं। अगर ये आप नहीं समझ पाए तो मैं अपनी भाषा में समझा दूं। जैसे पत पत्नी हैं, आज शादी हो गई नई नई, अब पत्नी घर पे है, अब पति चला गया परदेश, ठीक है, अब पत पत्नी से द्वारा ही तो बच्चे उत्पन्न होंगे, अब उसका पति चला गया परदेश, अब जो उसकी पत्नी है बगलिया में संपर्क कर ली, समझ रहे हैं, पति की उपस्थिति में पति नहीं उस संपर्क कर पा रहा है, बगल में संपर्क कर ली, भैया शिशु आ गया, समझ रहे हैं आप। तो इस बात को केवल आप इसी तक समझिएगा, हर्कोगैमी से रखिएगा, अन्यथा नहीं लीजिएगा। ठीक है, तो आप उदाहरण उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। चलिए आज का दो, दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है उसको देख लेते हैं। दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है दोस्त, देखिए जरा, दू-, दूसरा प्रश्न कह रहा है, वो कह रहा है टेट्रास्पोरिक भ्रूण कोश किसमें पाया जाता है? टेट्रास्पोरिक भ्रूण कोश किसमें पाया जाता है? देखिए एक आपको एक शब्द बता दें, एक शब्द होता है भ्रूण कोश और एक शब्द होता है भ्रूण पोष, दोनों में अंतर है। यहाँ है भ्रूण पोष मैंने लिख दिया मेरे दोस्त, और एक शब्द है भ्रूण कोश। ठीक है, तो भ्रूण कोश को इंग्लिश में कहते हैं एम्ब्रियोसैक, अब भ्रूण पोष को कहते हैं इंडोस्पर्म, इंडोस्पर्म। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा, जब कभी आएगा भ्रूण पोष तो इंडोस्पर्म है, भ्रूण कोश आएगा तो एम्ब्रियोसैक। अब देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है टेट्रास्पोरिक भ्रूण कोश किसमें पाया जाता है? Tetrasporic embryo sac is found in the, किसमें? पॉलीगोनम में कि, अ, इंडाइमियन में कि ओइनोथेरा में कि प्लम्बेगो में, किसमें पाया जाता है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, प्लम्बेगो में। किसमें? प्लम्बेगो में। ठीक है, टेट्रास्पोरिक जो भ्रूणपोष होता है, प्लम्बेगो हो गया, एडोक्सा हो गया, और पीनिया हो गया, पेपरमिया हो गया, ड्रूसा हो गया, ठीक है, फ्रूटिलेरिया हो गया, इन सभी में पाया जाता है टेट्रास्पोरिक भ्रूणकोश। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तीन कह रहा है, कह रहा है पॉलीगोनम प्रकार का भ्रूण कोश होता है। अब देखिए वही बतिया घुमा के दे दिया मेरे दोस्त, ठीक है। पॉलीगोनम प्रकार का भ्रूण कोश किसमें होता है, अब आप, अ, समझ सकते हैं कि कैसा होता है, सॉरी पॉलीगोनम प्रकार का भ्रूण कोश होता है, कैसा होता है। कह रहा है कि, अ, eight nucleate seven celled, eight nucleate eight celled, seven nucleate seven celled, seven nucleate six celled. तो देखिए ये बहुत बार आया है, पॉलीगोनम प्रकार का जो भ्रूण कोश होता है कितना होता है, तो हम आपको बता दें सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट, ठीक है, सेवन सेल्ड और एट न्यूक्लिएट, तो कहाँ है एट न्यूक्लियस, ये है एट न्यूक्लिएट और यहाँ है सेवन सेल्ड, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, A is the right answer, ठीक है मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर क्या हो गया, ए। चलिए प्रश्न नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चार क्या कह रहा है, कह रहा है भ्रूण कोश का सामान्य प्रकार कौन सा है, बताइए। भ्रूण कोश का सामान्य प्रकार कौन सा है बताइए। कह रहा है इलियम प्रकार, एडोक्सा प्रकार, ओइनोथेरा प्रकार, पॉलीगोनम प्रकार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई, ठीक है, फोर नंबर का जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, तो इसका राइट आंसर बिल्कुल क्या होगा, पॉलीगोनम टाइप का, ठीक है, किस प्रकार का, पॉलीगोनम टाइप का, ठीक है। अभी मैंने इसका विस्तार आपको बताया भी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच क्या कह रहा है, देखिए कौन सा एक वास्तविक नट है, कौन सा एक वास्तविक नट है, कह रहा है अखरोट है कि काजू है कि मूंगफली है कि नारियल, वालनट, कैस, चैसू नट या सी एच, ठीक है, चेस्टनट, ग्राउंड नट, कोकोनट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, अब देखिए अखरोट समझिए तो ऐसा ना समझिए कि नट है यही है, समझ रहे हैं। इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर है काजू, चेस्टनट, ठीक है, कैसनट, काजू इज द राइट आंसर. चलिए प्रश्न नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर छह क्या कह रहा है, कह रहा है पार्थिनोजेनेसिस एक प्रकार का है, क्या है पार्थिनोजेनेसिस, कह रहा है parthenogenesis is a type of, parthenogenesis क्या है, कह रहा है एपोगैमी है कि एपोस्पोरी है कि एम्फीमिक्सिस है कि इनमें से कोई नहीं है। तो अब आप इसको, इसको बताना है, ठीक है, कि पार्थिनोजेनेसिस क्या है। देखिए हम आपको पार्थिनोजेनेसिस बता दें क्या है। इसका राइट आंसर तो मेरे दोस्त हम आपको बता दें, इसका राइट आंसर है बी एपोस्पोरी। क्या है, एपोस्पोरी। अब है क्या ये कि न्यूसिलस की किसी कोशिका से एम्ब्रियो सैक का निर्माण अगर हो जाता है तो उसे स्पोरी, एपोस्पोरी कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, एपोस्पोरी। और इस क्रिया में द्विगुणित अंड से सीधे भ्रूण का विकास हो जाता है, ठीक है मेरे दोस्त। चलिए क्वेश्चन नंबर सात की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है इसको देखिए। कह रहा है पराग कोश की दीवार का सबसे भीतरी स्तर टैपटम है। टैपटम बहुत फेमस है, बहुत प्रसिद्ध है टैपटम, जिसका कार्य है, क्या है कार्य इसका टैपटम का, ठीक है। कह रहा है यांत्रिक होता है कि विसर्जन होता है कि पोषण होता है कि सुरक्षा होता है। अब देखिए हम आपको बता दें कहीं कहीं आप देखेंगे डेहिसेंसो मिल जाएगा, समझ रहे हैं, लेकिन डेहिसेंस है नहीं इसका, मोस्टली अगर आ जाएगा तो इसका मुख्य जो कार्य है क्या है, न्यूट्रिशनल, ये पोषण का काम करता है। क्या करता है, पोषण प्रदान करता है, ठीक है।
तो सेवन का जो राइट आंसर है वह क्या है मेरे दोस्त, तो इसका सेवन का C is the right answer. चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर आठ की तरफ। प्रश्न नंबर देखिए आठ क्या कह रहा है, कह रहा है प्रश्न नंबर आठ में कि बीजांड किस प्रकार के होते हैं, मतलब कितने प्रकार के बीजांड होते हैं। कह रहा है कि ऋजु, प्रतीप, अनुप्रस्थ, उपर्युक्त सभी। बहुत खतरनाक हिंदी है मेरे दोस्त, ठीक है, एक दिन मैंने खतरनाक हिंदी पर ही बनाया था। अब देख लीजिए इंग्लिश कह रहा है आर्थोट्रॉपस, एनाट्रॉपस, एम्फीट्रॉपस की ऑल ऑफ द एबव, ठीक है, ऑल ऑफ द एबव तो किस प्रकार का है, ठीक है। देखिए अब इसमें सभी प्रकार के हैं तो मुख्य रूप से छह। अब यहाँ देख रहे हैं तीन ही आर्थोट्रॉपस, एनाट्रॉपस, एम्फीट्राइपस, कंपाइलोट्रॉपस, सिरसिनोट्रॉपस, हेमी एनाट्रॉपस, कई प्रकार होते हैं छह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer, all of the above, ठीक है, ऑल ऑफ द एबव. चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कर रहा है उसको देखिए, कह रहा है अधिकांश आवृत बीजियों में बीजांड होता है। In majority of angiosperm the ovule is, angiosperm में ओयूल कैसा होता है, ओयूल। अभी मैं टाइप्स ऑफ ओयूल भी बताऊंगा आपको, कंपाइलोट्राइपस, हेमी एनाट्रॉपस, एम्फीट्रॉपस, सिरसिनोट्रॉपस, ठीक है, तो कई प्रकार के ट्रापस ही ट्रापस हैं, समझ रहे हैं। तो कह रहा है कि इसमें किस, in majority of angiosperm the ovule is, अधिकांश आवृत बीजियों में बीजांड कैसा होता है, कंपाइलोट्रापस होता है कि हेमी एनाट्रॉपस होता है कि एम्फीट्रॉपस होता है, कि इनमें से कोई नहीं होता है, इसमें से कौन होता है, ठीक है। अब इसका जो राइट आंसर होगा, देखिए हम आपको बता दें, अधिकांश जो होता है वो होता है एनाट्रॉपस। क्या होता है भाई, एनाट्रॉपस होता है, लेकिन यहाँ एनाट्रॉपस तो दिख नहीं रहा है, समझ रहे हैं, यहाँ हेमी है, कंपाइलो है, एम्फी है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, none of these, D is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है संयुक्त परागकण पाए जाते हैं, जो कंपाउंड पोलन ग्रेन होता है, कह रहा है किसमें पाया जाता है, कह रहा है एनोना में कि ड्रोसेरा में कि इलोडिया में कि ऑल ऑफ these में, यानी चारों में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त, बताइए जरा फटाक से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त D is the right answer, all of these, ठीक है, उपर्युक्त सभी में पाया जाता है, ठीक है, संयुक्त परागकण। अब है क्या, देखिए हम आपको बता दें, जब एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से बनने वाले चारों परागकण यानी चारों पॉलन ग्रेन, एक माइक्रोस्पो, माइक्रोस्पोर मदर सेल से फोर पॉलन ग्रेन जब आपस में जुड़े रहते हैं तो इसे कहते हैं कंपाउंड पॉलन ग्रेन। और इसका एग्जाम्पल है ड्रोसेरा, टाइफा, इलोडिया, इन्नोना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, कह रहा है दोहरा निषेचन अद्वितीय लक्षण है, double fertilization is characteristic feature of, double fertilization किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, कह रहा है फाइकस का है कि नीटम का है कि साइकस का है कि पाइनस का है, किसका है। देखिए डबल फर्टिलाइजेशन किसका है, एंजियोस्पर्म का मुख्य कैरेक्टर है। अब देखिए एंजियोस्पर्म तो है नहीं इसमें, लेकिन एंजियोस्पर्म का और Gymnosperm का जेनेरा दिया है। अब फाइकस है, आप देख रहे हैं फाइकस जो आ, जो होता है, फाइकस क्या है, एक एंजियोस्पर्म ही तो है, जबकि नीटम, पाइनस, साइकस ये क्या है, Gymnosperm है तीनों, ठीक है। तो फाइकस क्या है, एक एंजियोस्पर्म है। तो डबल निषेचन इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, A is the right answer. Ficus में फाइकस ही इसका दोहरा निषेचन का अद्वितीय लक्षण है। अगर एंजियोस्पर्म होता तो एंजियोस्पर्म हो जाता है, समझ रहे हैं।
चलिए अगला जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, कह रहा है युग्मकोद्भिद से सीधे बीजाणु उद्भिद का बनना क्या कहलाता है। गैमेटोफाइट से सीधे sporophyte, development of sporophyte directly from the gametophyte tissue is called, ठीक है। स्पोरोफाइट से गैमेटोफाइट सीधे जब बन जाता है तो उसे क्या कहते हैं मेरे दोस्त, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर है apogamy, A is the right answer. क्या कहलाएगा, एपोगैमी कहलाएगा, ठीक है। अब ये है क्या, हम आपको बता दें, जब अगुणित मादा युग्मकोद्भिद अर्थात फीमेल गैमेटोफाइट की कोई एक कोशिका बिना निषेचन के सीधे स्पोरोफाइट का विकास करती है तो इसे एपोगैमी कहते हैं। और इसकी जो खोज है सर्वप्रथम फार्लो ने अठारह सौ चौहत्तर में की थी, ठीक है। और एपोगैमी जो शब्द है डी बैरे ने, डी बैरी ने अठारह सौ अठहत्तर में दिया था, ठीक है मेरे दोस्त। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है, देख लीजिए भाई। कह रहा न्यूसिलस का बचा हुआ भाग, अब भी आपने पढ़ा होगा, एंटीपोडल, सिनर्जिट्स, न्यूसिलस, माइक्रोपाइल, चेलेजा, समझ रहे हैं सारे टर्मिनोलॉजी जो हैं Embryology का, बहुत ही Embryology भी बहुत ही दमदार चैप्टर है। कह रहा न्यूसिलस का बचा हुआ भाग जो बीज में उपस्थित रहता है क्या कहलाता है, कह रहा भ्रूणपोष कहलाता है। अब भ्रूणपोष आ गया, भ्रूणकोष नहीं भ्रूणपोष। टैगमेन कहलाता है कि क्रीमोकार्प कहलाता है, पेरिस्पर्म कहलाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर है पेरिस्पर्म कहलाता है। क्या कहलाता है, पेरिस्पर्म कहलाता है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो गया, पेरिस्पर्म। देखिए मैं आपको बता दूं, कुछ पौधों के बीजों में जब न्यूसिलस का कुछ भाग बचा रह जाता है जो भ्रूण को उसके बाहर एक पतली परत के रूप में होता है, तो उसी को कहते हैं पेरिस्पर्म कहते हैं। जैसे अरंड है, काली मिर्च है, चुकंदर है, इसमें समझ रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है, कह रहा है मक्के के दाने में इंडोस्पर्म की बाह्य परत है। मक्का, मक्का मदीना नहीं, मक्का, मकाई वाला मक्का। मक्के के दाने में इंडोस्पर्म की बाहरी परत है, कौन सी बाहरी परत है, कह रहा है एल्यूरोन है कि एपिडर्मिस है कि पेरिकार्प है कि टेस्टा है। अब टेस्टा टेगमिन नाम सुना होगा, समझ रहे हैं, एल्यूरोन, एपिडर्मिस, पेरिकार्प, टेस्टा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर हो जाएगा एल्यूरोन, ठीक है। क्या हो जाएगा, एल्यूरोन होता है, ठीक है। मक्के के दाने में इंडोस्पर्म की बाहरी परत क्या होती है, एल्यूरोन, समझ रहे हैं, जो प्रोटीन युक्त होती है। इंडोस्पर्म की यह इनर लेयर स्टार्च युक्त होती है, समझ रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है, कह रहा है पराग कोश में इंडोथीसियम तथा टेप्टम व्युत्पन्न होते हैं। पराग कोश में इंडोथीसियम टैप्टम व्युत्पन्न होते हैं। कह रहा है प्राथमिक भित्ति स्तर, प्राथमिक बीजाणु का स्तर, उपयुक्त दोनों कोई नहीं, समझ रहे हैं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राइमरी पेरी पे, प्राइमरी पेराइटल लेयर, ठीक है, primary parietal layer is the right answer, ठीक है। पराग कोश जो एंथर होता है पुष्प के स्टामिन का भाग होता है, समझ रहे हैं। अब परागकोश की दीवार में प्रारंभिक अवस्था में दो स्तर होते हैं, एक प्राथमिक भित्ति स्तर और दूसरा प्राथमिक बीजाणु के स्तर, समझ रहे हैं। और जो प्राथमिक भित्ति स्तर होता है इससे इसकी दीवार के विभिन्न स्तरों का निर्माण हो जाता है, जैसे इंडोथीसियम हो गया, मध्य स्तर हो गया, एपिडर्मिस हो गया और टैप्टम हो गया। तथा प्रा-, जो प्राथमिक होती है, प्राथमिक बीजाणु के स्तर से केवल सूक्ष्म बीजाणुओं का निर्माण होता है, समझ रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, इज द राइट आंसर. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कह रहा है, कह रहा है कि गाइनो गाइनोस्टीमियम तथा गाइनोस्टिजियम, गाइनोस्टीमियम तथा गाइनोस्टिजियम प्रकार के संयोजन किसके अंतर्गत आते हैं? ठीक है, gynostemium and gynostegium are types of adhesion placed under. करा एपिपेटली होता है, इपीफाइली होता है कि गाइनेंड्री होता है कि कोई नहीं होता है, समझ रहे हैं। तो 16 नंबर का जो आंसर होगा वह क्या होगा मेरे दोस्त, फटाक से बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर है गाइनेंड्री। क्या होगा? गाइनेंड्री होगा। अब इसका मतलब क्या है, जब पुष्प का जो स्टामिन होता है उसके गाइनोसियम से संयुक्त हो जाता है, समझ रहे हैं, स्टामिन किससे? गाइनोसियम से संयुक्त हो जाता है, तो इसे गाइनेंड्रस अवस्था कहते हैं, समझ रहे हैं। और यह गाइनोस्टिजियम जो होता है गाइनो गाइनेकोस्टिजियम प्रकार का हो सकता है, समझ रहे हैं। चलिए आगे देखिए, हम बात करते हैं अब क्वेश्चन नंबर 17 की। 17 क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है निषेचन के बाद बीजावरण विकसित होता है इससे। निषेचन के बाद बीजावरण किससे विकसित होता है? After fertilization the seed coat develop from, seed coat किससे विकसित होता है फर्टिलाइजेशन के बाद? कह रहा है ओयूल से कि चैलेजा से कि इंटीग्यूमेंट से कि न्यूसिलस से, किससे विकसित होता है यह पूछ रहा है, समझ रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंटीग्यूमेंट से होता है, समझ रहे हैं, क्योंकि आपने देखा होगा इस तरीके से ये जब बड़ा आया होगा ये पूरा इंटीग्यूमेंट है, समझ रहे हैं, माइक्रोपाइल इंड, चैलेजा इंड, यहाँ पर एंटीपोडल सेल्स और यहाँ पर जो है क्या है इग सेल्स, सिनर्जिड्स हैं और इग सेल्स होती हैं, समझ रहे हैं, इस प्रकार का। तो इसका राइट आंसर क्या है? Integument is the right answer, integument is the right answer. अर्थात इसका मतलब क्या हुआ कि आवृतबीजी जो पौधे होते हैं उनमें बीजावरण का विकास इंटीग्यूमेंट से ही होता है, और बीजांड से जो बीज का विकास होता है किससे, ओयूल से किससे, सीड का विकास होता है। न्यूसिलस और चेलेजा मुख्य रूप से क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है, कह रहा है यदि एक एंजियोस्पर्म के एक भ्रूणपोष में 24 गुणसूत्र हैं। अब देखिए इस प्रश्न को, कह रहा है भ्रूणपोष में, भ्रूणपोष का मतलब क्या है, इंडोस्पर्म, और किसका इंडोस्पर्म, एंजियोस्पर्म का। कह रहा है एंजियोस्पर्म का जो इंडोस्पर्म होता है उसमें कितने गुणसूत्र हैं, 24 गुणसूत्र हैं। तो मूल की प्रत्येक कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होगी, मतलब पूछ रहा है कि रूट में, कहाँ गया भैया इसका इंग्लिश कहाँ है, मैं दिख जब भाई, रूट, रूट विल बी, समझ रहे हैं, रूट में कितने होंगे ऐसा कह रहा है। देखिए हम आपको बता दें जो इंडोस्पर्म होता है, एंजियोस्पर्म का इंडोस्पर्म, इंडोस्पर्म होता है थ्री एन, कितना होता है थ्री एन, त्रिगुणित होता है, समझ रहे हैं। और जबकि रूट जो होता है, रूट होता है वो होता है टू एन, समझ रहे हैं, टू एन होता है। अब यहाँ देख लीजिए थ्री एन बराबर कितना कह रहा है, इंडोस्पर्म एंजियोस्पर्म कंटेन 24, इसका मतलब कह रहा है थ्री एन बराबर ट्वेंटी फोर, थ्री एन बराबर ट्वेंटी फोर, तो एन बराबर कितना हो जाएगा, एन बराबर हो जाएगा चौबीस बटे तीन, चौबीस बटे तीन, तो हो जाएगा एन बराबर आठ। अब यहाँ रूट में निकालिए, अब एन का वैल्यू रख दीजिए, टू इंटू एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी आठ, तो आठ दूनी सोलह, इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा सोलह। तो यहाँ विकल्प में कहाँ है C, C is the right answer sixteen, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 19 कह रहा है स्कूटेलम इज, स्कूटेलम क्या है? कह रहा है a protecting covering of radicle है, एन इंडोस्पर्म है, a protecting covering of a plumule है, ए शील्ड शेप कॉटिलिडॉन। जी बिल्कुल, जो स्कूटेलम होता है ए शील्ड शेप्ड कॉटिलिडॉन ही होता है, ए शील्ड शेप्ड कॉटिलिडॉन होता है। D is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या है? अब भाई फटाफट आप लोग थोड़ा सा वीडियो को लाइक भी कर दिया करें भाई, समझ रहे हैं, थोड़ा सा थोड़ा सा मनोबल बढ़ेगा तो डेली और वीडियो और इंटरेस्टिंग हो जाएंगे, समझ रहे हैं। चलिए देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है कि भ्रूण कोश के माइक्रोपाइलर सिरे पर उपस्थित दीर्घ कोशिकाएं कहलाती हैं। Elongated cell present in the micropylar end of the embryo sac are called. जो लंबी कोशिकाएं होती हैं किस सिरे पर? माइक्रोपाइलर सिरे पर। क्या कहलाती हैं? कह रहा है कि एंटीपोडल कहलाती हैं, कि ईग कहलाती हैं, कि सिनर्जिड्स कहलाती हैं, कि नन ऑफ दीज। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिनर्जिड्स कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं मेरे दोस्त? सिनर्जिड्स कहलाती हैं, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि देखिए सिनर्जिड्स की संख्या कितनी होती है? दो होती है। कितनी होती है? दो। और एक इसी में क्या होता है? एक ईग सेल होती है, तो आप समझ जाइए। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है? कह रहा है फाइकस रिलीजियोसा। लो भैया, रिलीजियोसा धर्म वाला, रिलीजन मतलब क्या होता है? धर्म। फाइकस मतलब वही, आप समझ जाइए। फाइकस शब्द अगर आ जाता है, हाइपेंथोडियम से जोड़िए इनको, क्योंकि जो गूलर है, पा, पाकर है, कीकर है, ये सभी जितने भी हैं तो इसमें हाइपेंथोडियम पुष्पक्रम पाया जाता है फाइकस में। तो फाइकस रिलीजियोसा मतलब पीपल, ये क्या है? पीपल। कह रहा है पीपल में परागण प्रभावित होता है इसके द्वारा, किसके द्वारा प्रभावित होता है? In Ficus religiosa pollination is affected by, भाई उसमें जो मैंने गूलर जो बताया था, गूलर भी तो होता है। इसके अंदर तीन प्रकार के पुष्प होते हैं, समझ रहे हैं, मेल फ्लावर और गाल फ्लावर और फीमेल फ्लावर, समझ रहे हैं। इसके अंदर जो कीट घुसता है तो उसी के द्वारा प्रभावित होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा कीट, B is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 की बात करते हैं। 22 क्या कह रहा है? कह रहा है आवृत बीजियों में स्त्री युग्मकोद्भिद होता है। In angiosperm the female gametophyte is, female gametophyte क्या होता है एंजियोस्पर्म में, समझ रहे हैं। आइए क्वेश्चन देख लीजिए, ये ऐसे मेल गैम, मेल गैमेटोफाइट भी पूछ लेता है, समझ रहे हैं। तो कह रहा है ईग ऑपरेटस होता है कि एम्ब्रियो होता है कि सिनर्जिड्स होता है कि एम्ब्रियो सैक होता है। तो इसका राइट जो आंसर है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Embryo sac is the right answer. भ्रूण कोश, समझ रहे हैं, भ्रूण पोष हो, भ्रूण कोश होता है आवृत बीजियों में स्त्री युग्मकोद्भिद, समझ रहे हैं। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और इसी के अंदर आप जानते हैं कि ईग ऑपरेटस होता है और इसमें एक ईग सेल और सिनर्जिड्स होते हैं। चलिए आगे देखते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर 23 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 क्या कर रहा है? करता है वर्तिकाग्र की ओर परागकणों का आकर्षण इसके प्रभाव के कारण होता है। The attraction of pollen grain Toward stigma is due to the effect of, किसके अफेक्ट के कारण होता है, समझ रहे हैं, किसके प्रभाव के कारण? कह रहा है कीमोटैक्टिक, फोटोटैक्टिक, जियोटैक्टिक, थर्मोटैक्टिक। तो इसका राइट राइट आंसर क्या है बताइए, फटाफट बताइए भाई। इसका राइट आंसर है कीमोटैक्टिक। क्या है मेरे दोस्त? Chemotactic is the right answer, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं भाई, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको भी देख लिया जाए। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है साल्विया में परागण की क्रिया किसके द्वारा प्रभावित होती है? In salvia pollination act is affected by, salvia में पॉलिनेशन किसके द्वारा प्रभावित होता है? करा वाटर के द्वारा, इंसेक्ट के द्वारा, बर्ड के द्वारा कि एयर के द्वारा? तो किसके द्वारा प्रभावित होता है? ठीक है, 24 नंबर का जो राइट आंसर है हम आपको बता दें दोस्त, इसका राइट आंसर है कीट, B is the right answer, ठीक है, B is the right answer, कीट। चलिए अगला जो प्रश्न क्या कह रहा है मेरे दोस्त उसको भी देख लेते हैं। 25 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि सिनर्जिड्स अनुपस्थित होते हैं किसमें? आप देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिनर्जिड्स किसमें अनुपस्थित होता है? कह रहा है प्लम्बेगो प्रकार के भ्रूण कोश में, एडोक्सा प्रकार के भ्रूण कोश में, इलियम प्रकार के भ्रूण कोश में, पॉलीगोनम प्रकार के भ्रूण कोश में, किसमें सिनर्जिड्स एब्सेंट होता है ऐसा पूछ रहा है मेरे दोस्त, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर बता दीजिए फटाक से, ये जरूर ध्यान रखिएगा। इसका राइट आंसर है A, A is the right answer, ठीक है। प्लम्बेगो प्रकार के भ्रूण कोश में, भ्रूण कोश में सिनर्जिड्स क्या होता है? एब्सेंट होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। कह रहा है अगला प्रश्न कि एक सॉरी यवधान्य के अंकुरण के दौरान अल्फा एमाइलेज एंजाइम का स्रावण होता है। During germination of barley, during germination of barley grain जौ जो होता है, the enzyme alpha amylase is secreted by, किसके द्वारा अल्फा एमाइलेज का स्रावण होता है? जब बार्ली जो है ग्रेन जो दाना होता है जो अंकुरित होने लगता है तब, करा सीड कोट के द्वारा, केलुरोन लेयर के द्वारा, कि कोलियोराइजा के द्वारा, कोलियोप्टाइल के द्वारा, किसके द्वारा होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? इसका राइट आंसर है एल्यूरोन लेयर, एल्यूरोन परत से, ठीक है, B is the right answer. चलिए 27 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है मूलाग्र कोशिकाओं में 42 गुणसूत्र वाले पौधे की एल्यूरोन कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या क्या होगी? ठीक है, अब देखिए बात यहां समझिए, ध्यान से समझिएगा। मूलाग्र कोशिकाओं में 42 गुणसूत्रों वाले पौधों की, देखिए अब कह रहा है कि रूट में, रूट में मैंने बताया था रूट कैसा होता है, रूट कैसा होता है भाई? रूट होता है टू एन, कैसा होता है? टू एन होता है। कह रहा है पौधे की एल्यूरोन कोशिका पूछ रहा है, एल्यूरोन कोशिका में गुणसूत्र संख्या कितनी होगी? ठीक है, एल्यूरोन कोशिका में गुणसूत्र की संख्या कितनी होगी? देखिए पहली बात तो जो मूल होती है, रूट होती है, उसकी कोशिका टू एन होती है, कैसी होती है? टू एन। और जबकि एल्यूरोन परत जो होती है त्रिगुणित होती है, क्योंकि ये भ्रूण पोष का भाग है, ठीक है। एल्यूरोन लेयर होती है, कैसी होती है? थ्री एन होती है, क्योंकि भ्रूण पोष का भाग है। अब देखिए टू एन बराबर कितना दिया है? टू एन बराबर दिया है बयालीस, तो एन बराबर कितना हो जाएगा? इक्कीस हो जाएगा, बयालीस बटे बयालीस बटे दो, तो एन बराबर हो गया इक्कीस। अब यहाँ मान रख दीजिए थ्री इंटू इक्कीस बराबर कित थ्री इंटू इक्कीस बराबर कितना हो जाएगा भाई, आपका आंसर आ जाएगा तिरसठ, सिक्सटी थ्री। तो आपका राइट आंसर सिक्सटी थ्री कहाँ है, सी में, तो C is the right answer sixty three, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या कर रहा है, ट्वेंटी एट नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको देखते हैं। कह रहा आवृत बीजी पौधों का नर युग्मकोद्भिद होता है। अभी देखिए मादा युग्मकोद्भिद पूछा था तो वहाँ एम्ब्रियो सैक हो गया था, अब नर युग्मकोद्भिद पूछ रहा है। कह रहा है कि the male gametophyte in an angiosperm, इन दोनों प्रश्न को जरूर ध्यान रखिएगा कि मेल गैमेटोफाइट कौन होता है एंजियोस्पर्म में, फीमेल गैमेटोफाइट। फीमेल गैमेटोफाइट अभी एम्ब्रियो सैक बताया, अब मेल गैमेटोफाइट कौन होता है ये पूछ रहा है। तो देखिए male gametophyte is in an angiosperm is, कह रहा है स्टामिन होता है कि एंथर होता है कि पोलन ग्रेन होता है कि जनरेटिव न्यूक्लियस होता है, समझ रहे हैं, जनरेटिव न्यूक्लियस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा pollen grain. Pollen grain is the right answer, ठीक है, pollen grain is the right answer, क्योंकि जो मेल गैमेटोफाइट की प्रथम कोशिका मानी जाती है पोलन ग्रेन, ठीक है, पोलन ग्रेन क्या मानी जाती है, फर्स्ट सेल मानी जाती है मेल गैमेटोफाइट की। चलिए ट्वेंटी नाइन नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको देखते हैं। कह रहा आवृत बीजी पौधों में गुरु बीजाणुधानी निरूपित होती है। In angiosperm the megasporangium, microsporangium नहीं भाई, मेगा स्पोरेंजियम इज रिप्रेजेंटेड बाय, किसके द्वारा मेगा स्पोरेंजियम रिप्रेजेंट होती है, कह रहा है कार्पेल के द्वारा, ओवरी के द्वारा, ओयूल के द्वारा, कि एम्ब्रियो सैक के द्वारा। और हमारा एक लेक्चर आप एंजियोस्पर्म का एक पढ़ा है लाइफ साइकिल पूरा, उस लेक्चर को आप जा करके देख भी सकते हैं दोस्तों, वहां आपकी सारी टर्मिनोलॉजी क्लियर भी हो जाएगी। हालांकि मैं आगे भी अपने लेक्चर में लेकर के आने वाला हूँ EMBRYOLOGY भी, ठीक है, Taxonomy के साथ साथ कौन था, EMBRYOLOGY भी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर है ओयूल, बीजांड द्वारा, समझ रहे हैं, बीजांड द्वारा। गुरु बीजाणुधानी किसके द्वारा, बीजांड द्वारा निरूपित होती है, ओयूल के द्वारा निरूपित होती है, ठीक है। चलिए जो अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या कह रहा है उसको भी देख लेते हैं कि आखिर क्या कह रहा है। देखिए थर्टी नंबर को क्वेश्चन कह रहा है बिना निषेचन के फल निर्माण कहलाता है, निषेचन न फल बन जाए, क्या कहलाता है, कह रहा है अनिषेक जनन, अनिषेक फलन, अपयुग्मन, असंग जनन। पार्थिनोजेनेसिस यानी fruit production without fertilization is called parthenogenesis, parthenocarpy, apogamy, apomixis, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बिना निषेचन के फल निर्माण क्या कहलाएगा, कहलाएगा parthenocarpy. Parthenocarpy B is the right answer, अनिषेक फलन, ठीक है। बिना निषेचन फल निर्माण अगर हो गया तो कहलाएगा पार्थिनोकार्पी, ठीक है। इसके कारण ही पार्थिनोकार्पिक फ्रूट बनते हैं, और जो पार्थिनोकार्पिक फ्रूट होते हैं वो बीज रहित होते हैं, मतलब उसमें बीज ना के बराबर होते हैं, नहीं होते हैं। अगर बीज हैं भी तो उनमें अंकुरण की क्षमता नहीं होती। जैसे केला वाला आपने खाया होगा तो उसमें बीज देखा छोटा सा नान नान, समझ रहे हैं, केला, अंगूर हो गया, संतरा हो गया, समझ रहे हैं, इसके मुख्य उदाहरण हैं। तो चलिए दोस्त, आज हम अपने इस लेक्चर में बस तीस प्रश्नों को लेकर के आए थे, ठीक है। और आगे की जो Practice Set होगी तो हो सकता है कि लॉन्ग प्रोसेस हो जाए तो फिफ्टी तक भी हो सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक, फिर मिलेंगे आप लोगों के साथ नेक्स्ट लेक्चर को लेकर। Okay, thank you.